राधे कृष्णा दोस्तों welcome to cook with Abhilasha. यहाँ पर आपको वीडियो के साथ ऐसी टिप्स और ट्रिक्स मिलती रहेंगी, जिससे आप जो भी रेसिपी बनाएँगे, आपकी रेसिपी एकदम परफेक्ट बनेगी। तो ऐसी ही टिप्स और ट्रिक्स अगर आपको आगे भी चाहिए तो इसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना है, जिससे जो भी न्यू वीडियो आए, उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो फिर शुरू करते हैं आज की रेसिपी।
न ठंडाई, न मिल्क शेक इस होली बनाएँ आप ठंडा ठंडा custard sharbat. बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है, सच बता रही हूँ फ्रेंड्स, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो इसके लिए हमने ये देखिए बादाम और काजू लिए हैं, करीबन बराबर ही हैं, दस से बारह बादाम हैं और दस से बारह ही काजू हैं। तो ड्राई फ्रूट्स आप अपनी चॉइस से कुछ भी ले सकते हैं जो आपको पसंद है। और ये आठ से दस पिस्ता हैं जिन्हें मैंने पानी में भिगो दिया था और इनका ऊपर का हम छिलका निकाल कर इसको हम बारीक काट लेंगे। और ये जो बादाम और काजू हैं ये हमने मिक्सी जार में डाल दिए हैं और करीबन छः चम्मच चीनी है जो मैं इसमें डाल दूँगी। मैं चार गिलास बना रही हूँ तो एक गिलास में मैं दो चम्मच के हिसाब से ले रही हूँ। तो मीठा आप कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं, जैसा भी आप खाते हैं। तो अब हम इसका एक पाउडर बनाकर तैयार कर लेंगे। इधर गैस पर मैंने पैन चढ़ा दिया है, आप देख सकते हैं गैस ऑन कर दी है और एक लीटर ये दूध है। अब आप ये मत पूछेगा कि दूध हमें किसका लेना है, भैंस का लेना है, गाय का लेना है, टोंड लेना है, कुछ कोई सा भी आप दूध ले सकते हैं। जिस भी दूध का बनाएँगे बहुत ही अच्छा बनेगा। तो बस दूध हमने ले लिया है, अब हमें इसमें उबाल लाना है। आप चाहें तो उबले हुए दूध का भी बना सकते हैं। तो ये देखिए इसमें अच्छे से उबाल आ चुका है और चमचे से मैंने चला दिया है। मलाई नहीं जम इसके ऊपर आनी चाहिए, तो इसीलिए चमचे से आप चला दीजिए। तो मैंने अच्छे से ये चला दिया है। इधर मैंने उसी दूध में से थोड़ा सा चार चम्मच दूध निकाल लिया था। तो ये गर्म नहीं है, नॉर्मल है। तो नॉर्मल दूध में ही मैं ये करीबन चार चम्मच वनीला फ्लेवर का कस्टर्ड पाउडर है जो मैं इसमें मिला लूँगी। तो ध्यान रखिएगा एकदम गर्म दूध में मत मिलाइएगा और ना ही एकदम ठंडे दूध में, नॉर्मल सा हो तो उसमें आप मिलाइएगा। और इसमें एकदम गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए, बहुत ही अच्छे से इसे खोल कर तैयार कर लेंगे। देखिए खोल कर तैयार कर लिया है हमने, तो ये अच्छे से खुल चुका है। और इधर देखिए दूध में अच्छे से उबाल आ चुका है। तो अब हम इसमें डाल देंगे जो ड्राई फ्रूट्स और चीनी का हमने पाउडर बनाया था ना, वो इसमें डाल देंगे। तो ये चार से पाँच चम्मच मैं इसमें पाउडर डाल दूँगी, बाकी का मैं छोड़ दूँगी, इसका हम दोबारा बना लेंगे। लेकिन अगर आपको बहुत ज़्यादा पसंद है तो आप थोड़ा सा और डाल सकते हैं। इस टाइम पर फ्रेंड्स आप इसमें इलायची का भी अगर डालना चाहते हैं पाउडर तो वो भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने इसमें नहीं डाला है क्योंकि बच्चे एक्चुअली आज मना कर रहे थे कि मम्मी इसमें इलायची मत डालना, इलायची डाल दी तो हम खाएंगे नहीं या हम इसे पियेंगे नहीं। सो तो मैंने इसमें इलायची नहीं डाली है। तो इसे मैंने चला दिया है अच्छे से। और अब इसमें डालेंगे हम जो कस्टर्ड का हमने ये घोल कर तैयार किया था वो इसमें डाल देंगे।
तो इसको भी डालकर हमें अच्छे से चलाना है, हाथ को रोकना नहीं है, क्योंकि एकदम से डालने के बाद अगर आप छोड़ देते हैं तो उसमें गुठलियाँ पड़ने का चांस रहता है। तो इसको हमने अच्छे से चला लिया है कस्टर्ड डालकर, और इसको अभी हमें थोड़ी देर और बॉईल करना है, थोड़ा सा थिक और करना है। फ्रेंड्स, आपके यहाँ होली कैसे मनाई जाती है और होली पर क्या क्या चीज़ें बनती हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। कौन कौन सी स्पेशल चीज़ें हैं जो आपके यहाँ बनाई जाती हैं, क्योंकि सभी के यहाँ होली पर कुछ ना कुछ अलग बनता है। गुजिया कॉमन होती है और हाँ, ठंडाई और शरबत मुझे लगता है शायद हर जगह ही मिलता होगा, होली वाले दिन सभी लोग पीते हैं। तो ये देखिए हमने इसे मिक्स कर दिया है अच्छे से। बीच बीच में आप इसे चलाते रहिए, जो इसमें मलाई है वो नहीं पड़नी चाहिए। और एक से दो बार उबाल भी इसमें आ चुका है और अब हमने इसे फ्रिज में रख दिया था और उसके बाद मैं इसे सर्व कर रही हूँ। थोड़े से ड्राई फ्रूट्स मैंने डाल दिए थे, जो पिस्ता वगैरह थे वो भी काट कर, और थोड़ी सी रोज़ पेटल्स। तो ये देखिए हमारा ठंडा ठंडा शरबत बनकर तैयार है और बच्चे वेट कर रहे हैं कि मम्मी जल्दी वीडियो आपकी फिनिश हो तो हम इसे पिएँ। तो भाई हम लोग तो एंजॉय करने जा रहे हैं शरबत को, तो आप भी बनाइएगा। अगर रेसिपी आपको पसंद आई है फ्रेंड्स तो प्लीज़ आप सभी लोगों से हाथ जोड़ के निवेदन है कि प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिएगा, मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे जो भी न्यू वीडियो डालूँ मैं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो हैप्पी होली फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.